अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं सब लोग? सब लोग ठीक ठाक होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। और ये कितना प्यारा नज़ारा मैंने आपको दिखाया, देखिए कितना प्यारा टाइम था, ये शाम का वक्त था और मुझे बहुत प्यारा लगा ये क्लिप, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। और देखिए माशाल्लाह से कितना प्यारा लग रहा है ना ये। अच्छा जी जनाब, ये सुबह सुबह का टाइम है और सुबह सुबह मैंने लिया है जी तुख़्म मलंगा, तुख़्म मलंगा। और बहुत सारे लोगों को पता होगा और बहुत ज़्यादा हेल्दी चीज़ है ये, और कॉन्स्टिपेशन नहीं होती, इससे वेट लूज़ होता है और वैसे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं इसके। इसकी तासीर जो है वो ठंडी होती है और मुझे ना स्टमक में कुछ हीट सी फ़ील हो रही थी जिसकी वजह से मैंने ये लिया था। उसके बाद जो है मैंने सुबह में ना ये आटा वगैरह गूंद के और साइड पे रख लिया था क्योंकि आटा जो है ना मेरा ख़त्म हो गया था, तो फिर मैंने आटा गूंद के रख लिया। अच्छा, किस किस को आटा गूंदना बड़ा मुश्किल लगता है, मैं तो ये दो दिन का आटा गूंद लेती हूँ भाई, <laughs> दो दिन आटा गूंदा और छुट्टी। दोपहर में फिर मैं बच्चों के लिए रोटी बनाई थी, तो मैंने सोचा थोड़ा सा जो है ना वो वीडियो भी शूट कर लेती हूँ। और अभी मैं यहाँ पे ना कैमरा मैंने लगाया और ठा करके जो है ना मेरा ट्राईपोड वो जाके ज़मीन पे गिरा, मोबाइल भी मेरा गिर गया। फिर मुझे बड़ा गुस्सा आया, फिर मैंने कहा मैंने नहीं वीडियो बनानी, फिर मैंने कहा नहीं यार जैसी भी है वीडियो तो बनानी है ना, अब इंशाल्लाह दुआ करें मेरा ट्राईपोड जल्दी से आ जाए। तो और ना बहुत तंग कर रहा है मुझे ट्राईपोड। बच्चों के लिए पराठे बना रही थी यहाँ पे। अच्छा, पहला पराठा जो है ना वो कौन कौन बताएगा कि किसका पराठा सही नहीं बनता। मेरा पहला पराठा और पहली रोटी ना इतनी अच्छी नहीं बनती, बाकी फिर ये कि अच्छी बनना शुरू हो जाती है। ये थोड़ा सा इसकी शेप ख़राब हो गई थी, वरना फिर ना बाकी आगे सही बन जाते। फिर मैंने सोचा कि पहला शेयर किया ना तो दूसरा भी शेयर करूँगी कि वो जो अच्छा बने। अच्छा, तुख़्म मलंगे की मैं अगर बात करूँ तो तुख़्म मलंगा बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, तो आप लोग जो है ना इसको भिगो कर रख दिया करें आधा घंटा पहले या फिर रात में भिगो कर रख दिया करें। अगर आप रात में भिगोएंगे तो आप लोगों ने फ्रिज में नहीं रखना, और फ्रिज में रखना है, बाहर नहीं रखना, क्योंकि पानी में ना एक अजीब सी स्मेल टाइप से आना शुरू हो जाती है क्योंकि गर्मी हो गई है। तो फ्रिज में रख दें, और नहीं तो फिर आए कि आप एक डेढ़ घंटा पहले, आधा घंटा पहले भिगो दें। और मैंने इसमें डाला था डाइट जो है ना शुगर फ्री जामे शीरी, हल्का सा डाल दिया था, उससे टेस्ट बड़ा अच्छा हो जाता है, तो मैंने इसलिए टेस्ट के लिए डाल दिया था क्योंकि मुझे ना एक हीट हीट सी फ़ील हो रही थी अपने अंदर और ना मेरा मुंह भी पक गया था। मैंने कुछ डाइट ली थी, उसमें मैंने जो एक मेथी दाने वगैरह का इस्तेमाल किया था ना, जिसकी वजह से मेरे मुँह में छाले से बन गए थे, उसकी शायद मैंने ना क्वांटिटी ज़्यादा कर ली थी। इंशाल्लाह मैं ना एक दो वीडियोस गुजार लूँ या नेक्स्ट वीडियो में ना मैं ना थोड़ा थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस इकट्ठा कर रही हूँ कि मुझे आ, मतलब घर में रहते हुए एक हाउस वाइफ कैसे अच्छे से डाइट कर सकती है। मतलब डाइट ऐसी प्रॉपर वाली डाइट नहीं, लेकिन वेट को अपने मेंटेन कर सकती है, कम ना भी होना तो मेंटेन हो जाएगा। यहाँ पे जी मैंने आज तकरीबन पूरे चार दिन बाद जो है ना पराठा लिया, पराठा इसलिए लिया और मैंने आलू की गतली बनाई थी यहाँ पे, तो आलू की कतलियाँ बनाई थी तो मैंने पराठा सिर्फ इसीलिए खाया कि ऐसा ना हो कि ना रोटी की आदत मेरी बिल्कुल ख़त्म हो जाए, क्योंकि जो भी हो जाए हमने खानी तो रोटी है ना, रोटी के बिना हम लोग का गुजारा नहीं है, रोटी और चावल जो है वो मस्ट है। तो अब हम इन चीज़ों पे, ये ब्राउन ब्रेड हो गई और ये फ्रूट्स हो गए, इन सब चीज़ों पे हम ज़िंदा नहीं रह सकते। हम मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, हम लोगों ने यही चीज़ें खानी है हर वक्त, और ज़्यादातर क्या मतलब सभी लोग यही चीज़ें खाते हैं। इसलिए मैंने ना हाफ़ पराठा खाया था आज, और बहुत कम घी में मैंने ये पराठा बनाया था, लेकिन मैंने खाया ये पराठा ना। तो आप लोग भी ना इसी तरह किया करें, मैं इंशाल्लाह आपके साथ पूरी एक वीडियो शेयर कर दूँगी, जो मैं एक्सपीरियंस अपना मैंने किया है ना वो वो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी, आप लोग को बहुत हेल्प हो जाएगी। और यहाँ पे जो है ना चिकन को मैंने मैरिनेट करके रख लिया था। जैसा कि आप लोग को पता होगा जो मेरे व्लॉग शुरू से देखते हैं कि मैं चिकन जो है ना पिज़्ज़े के लिए बना कर इस तरह के लिए, तो इसमें पिज़्ज़ा, शवारमा, बर्गर और जो भी आप चाहें आप इसे बना के रख सकते हैं। तो थोड़ा सा चिकन मैंने बोनलेस मंगवा के और इस तरह करके रख लिया था कि अर्जेंट जब भी पिज़्ज़ा बनाना हो, रोल बनाने हो, कोई भी चीज़ बनानी हो तो आप इजीली बना सकते हो। आप देख सकते हैं कितना ड्राई ड्राई है ये, और ये आप डाइट में भी यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल समझ लें एक चम्मच मैंने ऑयल में इसको बनाया था, और जो पैन का जला हुआ हिस्सा होता है ना, जब उसकी खुशबू इसमें आती है तो ऐसा लगता है कि जैसे कि कोयले का धुआं टाइप सा ना। तो ये कतलियाँ मैं बना रही थी और इसका क्लिप मैंने बाद में ऐड किया, ये शाम का टाइम था, तो वो वाला जो क्लिप था ना स्टार्ट में वो नेक्स्ट डे का था, जब मैंने नेक्स्ट डे जो है वो नाश्ता किया था, खाना खाया था मीन्स, तो मतलब मैंने <laughs> जो है ना वो कतलियाँ बाद में शूट कर लिया आपके साथ। और यहाँ पे ये वाली कतली इतनी मज़ेदार बनती है, इतनी मज़े की बनती है ना, झटपट बनती है। अगर आप लोग का कुछ दिल ना करा हो तो आप ये लोग ये बना लें, अगर आप लोग कहेंगे तो मैं रेसिपी शेयर कर दूँगी और जो है ना पूरी डिटेल से आप लोग उसकी वीडियो देख सकते हैं। तो बाकी ये कि मुझे बस यही कहना है कि अगर आप एक house wife हैं, मैरिड हैं, जो भी है, आप लोग को अपनी डाइट का और अपनी सेहत का ज़रूर ख़याल रखना चाहिए। इसलिए क्योंकि बहुत सारी ख़वातीन जो होती हैं ना वो कहती हैं कि बस अब शादी हो गई है ना, बस अब ठीक है, शादी होनी थी हो गई, तो बस उसके बाद फिर वो अपनी केयर ही नहीं करती। या हस्बैंड ने आड़ू ला के दिए थे, जैसा कि मेरे हस्बैंड को भी पता है कि मैं थोड़ा थोड़ा सा डाइट कर रही हूँ, तो मुझे इस टाइप की चीज़ें ला के दे देते हैं, तो मैं मुझे एक्स्ट्रा क्रेविंग हो ना तो फिर मैं ये वाली चीज़ें खा लूँ। तो यहाँ मैंने मुर्गियों के लिए पालक कट कर लिया था और आज सारी बाइक वालों ने ना अभी गुजरना है, तो यहाँ पे पालक मैंने कट कर लिया था। और इसलिए कि ना गर्मी आ गई है तो मुर्गियों को भी हम ग्रीन सब्जियाँ देते हैं। आपको पता है ग्रीन सब्ज़ी कितनी फ़ायदेमंद होती है। अच्छा जी, यहाँ पे शाम का टाइम जब था ना, शाम के टाइम मैंने बच्चों के लिए नगेट्स फ्राई कर लिए, ये मैंने होममेड बनाए थे, तो ये थोड़े से रखे हुए थे, तो मैंने कहा बच्चों को फ्राई कर देती हूँ। अब क्रेविंग होती है शाम को, बड़ा दिल करता है कुछ ना कुछ खाने को, अब बंदा क्या करे यार, तो फिर मेरा बड़ा दिल किया मैं कुछ खाऊं, फिर मैंने कहा नहीं यार मैंने ये नहीं खाना ना, तो इतना तो मैं कर सकती हूँ, मैंने अगर आज पराठा ले लिया है तो फिर मैं इसको ना खाऊं तो ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पे जी थी एक कैरी, खट्टी वाली कैरी या जो आम भी होती है ना, हाय हाय हाय, लेकिन मेरे दांत खट्टे हो गए थे इससे, खाई मैंने पूरी नहीं थी और खीरा मैंने पूरा खाया था और एक टमाटर। तो आप लोग इस तरीके से ना अपने आप को जो है वो बैलेंस कर सकते हैं जब आपका दिल करे। मैं इंशाल्लाह जो है ना डाइट वाली वीडियो इंशाल्लाह डिटेल से बताऊंगी और आपको ऐसी चीज़ें बताऊंगी जो आप घर में रहते हुए अफोर्ड भी कर सकते हैं और एक house wife जो है वो ईज़िली अफोर्ड कर सकती है बजट के साथ और अपना वेट मेंटेन कर सकती है। खीरे मैंने ना देसी मंगवा के रख लिए थे, हस्बैंड ना आते हुए ले आए थे तो मुझे बहुत सुकून हो गया था। एक के जी मैंने मंगवाए थे, जब मुझे एक्स्ट्रा क्रेविंग हो रही थी ना किसी चीज़ की तो मैंने खीरा या टमाटर लिया था। और ये कैरी मैंने चटनी बनाने के लिए मंगवाई थी, लेकिन मैंने थोड़ी सी कट करके खा ली। अच्छा जी, रात में बने थे दाल चावल, तो यहाँ मैंने देखे चावल थोड़े से लिए हैं, थोड़ी सी दाल ली है और थोड़ी सी सैलड लेके ना मैंने अपनी प्लेट को फुल भर लिया ताकि मुझे देख के लगे कि मेरी प्लेट जो है ना वो फुल भरी हुई है। <laughs> तो यहाँ मैंने दाल चावल भी इंजॉय करे थे और I hope कि आप लोगों को मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। यहाँ पे ना मैं आपके साथ एक शेयर कर रही हूँ एसेंस, वनीला एसेंस जो होता है ना, ये वाला जो येलो वाला है ना, इसका नाम पता नहीं क्या, आप लोग देख लें। और ये वाला इतना बेकार निकला ना, इसका ढक्कन इतना गंदा निकला और इसकी जो स्मेल थी ना वो भी बिल्कुल अजीब सी थी। कोई केक में से जो है ना वो अंडों की जो स्मेल होती है ना वो ख़त्म नहीं हुई थी। तो मतलब ये बहुत ना मुझे गंदा लगा था, तो फिर मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ कि आप लोग ना लीजिएगा ये वाला, तो दूसरा लीजिएगा। ये जो दूसरा वाला मैं आपको दिखाऊंगी ये भी इतना कोई ख़ास नहीं निकला, लेकिन सही है, शायद ये फूड नेट वालों का है। तो ये देख सकते हैं आप। अच्छा जी, छोटा सा मेरा व्लॉग आप लोग को I hope कि बहुत अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा होगा, कोई चीज़ हेल्पफुल लगी होगी तो ज़रूर मुझे बताइएगा। और अगर आप लोग कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह ज़रूर पूरी पूरी कोशिश करूँगी। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।